नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform जहां पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 7। Topic हमारा है air, question number 1 to 5। चलिए बच्चों हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है what is the atmosphere. Atmosphere क्या है? एटमॉस्फेयर की अगर बात करें तो आ, हमारी जो अर्थ है वो चारों तरफ से एयर की मोटी ब्लैंकेट से ढकी हुई है, जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। ये ब्लैंकेट कैसी है? ब्लैंकेट जो हम लोग ब्लैंकेट ओढ़ते हैं, कॉटन, वेलवेट, वो नहीं है। ये ब्लैंकेट कौन सी है? ये ब्लैंकेट है एयर की। एयर जो हमारी क्या है, उसमें बहुत सारी गैसेस हैं जिनसे मिलकर हमारी एयर बनती है। हमारी अर्थ जो है अगर हम देखें तो उसे हमने क्या कहा है? एटमॉस्फेयर। ठीक है, हमारी अर्थ जो है वो चारों तरफ से कवर है, किससे? एयर से कवर है, जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। अब ये एटमॉस्फेयर कई लेयर्स में होता है। ठीक है, लेयर्स कौन सी हैं? Troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. 0 to 13 हमारा हमारा आता है ट्रोपोस्फियर, फिर 13 टू 50 हमारा आ जाता है स्ट्रेटोस्फीयर, इस तरह करके एक्सोस्फीयर जिसमें कि सबसे लाइट वेट वाली गैसेस होती हैं जैसे हीलियम वगैरह। तो ये क्या है? ये हमारी एयर से जो अर्थ है वो ढकी हुई है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारी गैसेस जो हैं वो पाई जाती हैं। तो आई थिंक कि आपको समझ में आ गया होगा। Our earth is surrounded by a huge blanket of air called atmosphere. ठीक है, उसी को हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। नेक्स्ट हम देखते हैं question number 2, which two gases make the bulk of the atmosphere. कौन सी गैस बल्क में एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं? फर्स्ट हमारी है नाइट्रोजन 78%, फिर आती है ऑक्सीजन 21%। 78 21 हो गए 99, बचा 1%। उसमें कौन सी गैस आती है? उसमें गैस नहीं, बहुत सारी गैसेस आती हैं। उसमें होता है carbon dioxide, helium, hydrogen, argon, ये सारी गैसेस जो हैं बचे हुए 1% में आती हैं। तो मेन जो है वो कौन सी है? नाइट्रोजन 78, ऑक्सीजन 21%। नेक्स्ट है थर्ड हमारा, which gas creates a green house effect in the atmosphere. Atmosphere में कौन सी gas green house effect create करती है? तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है? हमारे एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस गैस को effect, green house gas effect को क्रिएट करती है। ठीक है, कौन सी? Carbon dioxide. हम क्या करते हैं? हम इन इंटेक करते हैं ऑक्सीजन को और छोड़ते हैं हम कार्बन डाइऑक्साइड को। एनिमल हैं, ह्यूमन हैं, हम सभी क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। उसके अलावा पेट्रोलियम है, कोल है, रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर है, एसी, इन सबसे जो गैसेस निकलती हैं उनमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो यहाँ ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो क्रिएट कौन करता है, वो करता है कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा है व्हाट इज वेदर। वेदर क्या है? तो वेदर एटमॉस्फेयर की कंडीशन जो कि डे टू डे या फिर आर टू आर हम देखते हैं, वो हो गया वेदर। वेदर एंड क्लाइमेट, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्लाइमेट क्या हुआ? एटमॉस्फेयर की कंडीशन जो लंबे टाइम तक चलती है वो हो गया हमारा क्लाइमेट। और वेदर क्या है कि day to day to day या फिर आर टू आर वाली जो कंडीशन है। जैसे हम कहते हैं ना आज मौसम बड़ा अच्छा है या फिर अभी मौसम बड़ा अच्छा हो गया, अभी वेदर बड़ा अच्छा हो गया, आज वेदर बहुत अच्छा है, इस तरीके से हम बात करते हैं। तो हम क्या कैसे वेदर को ले जाते हैं, आज पर ले जाते हैं, या फिर कल मौसम ख़राब था या अच्छा था, इस तरह बोलते हैं। तो आज कल में जो इस तरीके से चल रहे हैं तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा वेदर। और जो लंबे टाइम तक होता है वो होता है क्लाइमेट। ठीक है, नेक्स्ट हम weather is the weather is this hour to hour day to day condition of the atmosphere. Next हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा है name three types of rainfall. Three types of rainfall अगर हम देखें तो फर्स्ट हमारा है टोपोग्राफिक, सेकंड है कन्वेक्शनल एंड थर्ड हमारा है फ्रंटल। तो अगर हम देखें टोपोग्राफिक कैसी बारिश, जो नॉर्मल हम देखते हैं कि सी है, सी से क्या हुआ, आ, सन सन की हीट मिली, वो एवोपरेट हुआ, एवोपरेट होके क्या हुआ, ऊपर गया, कन, कन्वेंशन एंड कंडेंशन का रूप उसने लिया और वहाँ से बादल बना। ठीक है, यहाँ कंडेंशन के कंडेंशन के रूप में आ गया और यहाँ से क्या हुआ, प्रेसिपिटेशन हो गया। तो ये जो रेनफॉल है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं टोपोग्राफिक। ठीक है, फिर आता है कन्वेक्शनल। कन्वेक्शनल की बात अगर हम करें तो कन्वेक्शनल रेनफॉल कौन सी होती है, तो ये ज़्यादातर जो पहाड़ी इलाके होते हैं, माउंटेन वाला जो एरिया होता है वहाँ पर होती है। कैसे वेदर विंड्स जो होती हैं वो क्या है, जैसे मान लीजिए ये कोई पर्वत पठार जो भी आपका पर्वत है, मान लीजिए कोई माउंटेन है, अब यहाँ से क्या है कि इधर कुछ समुद्र है, समुद्र से विंड्स जो हैं वो चल रही हैं, ये अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर लेके चल रही हैं। फिर ये ऊपर की तरफ जाती हैं, ऊपर जाते जाते क्या होता है, ऊपर की तरफ क्या होता है, अगर ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर ऑब्वियस है कि वहाँ पर जाकर डाउन हो जाता है। तो जब ये ऊपर जाती हैं वहाँ पर क्या होता है, ये ठंडी हो जाती हैं और जिसकी वजह से भारी होती हैं और भारी होने की वजह से वो क्या होती है, बारिश के रूप में नीचे आ जाती हैं। या कह सकते हैं पर्वत पर जो है उससे टकरा कर, माउंटेन से टकरा कर वो बारिश के रूप में नीचे गिरने लगती हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम पर्वतीय वर्षा या फिर कन्वेक्शनल रेनफॉल कहते हैं। तो इसमें कई बार एक क्वेश्चन आता है, अगर आपके में अभी आएगा आएगा नहीं तो आगे की क्लास में आएगा कि लीवर्ड साइड में बारिश क्यों नहीं होती है, ठीक है, किसी जगह पे लीवर्ड साइड में क्यों नहीं बारिश होती, क्योंकि ये जो विंड्स हैं ये जब चल रही हैं, ऊपर की तरफ जा रही हैं, ऊपर जाके ठंडी होके वो या फिर टकरा के वो क्या होता है, ये यहीं पे बारिश करा देती है। जब वो यहीं पे बारिश करा देती हैं तो जो लीवर्ड साइड है इस साइड तक वो पहुंच ही नहीं पाती हैं। तो जब वो इधर पहुंच ही नहीं पाएंगी तो बहुत कम बारिश होती है या तो नहीं होती है। इस वजह से जो लीवर्ड साइड है वो ड्रॉट रहता है, उधर सूखा रहता है, और जिस साइड पे गिरती है बारिश वो क्या होता है, वो हरे भरे एरियाज़ होते हैं। जैसे कि हमारा साउथ वेस्ट का पार्ट अगर हम देखें तो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर बारिश जो होती है वो होती है, अच्छी होती है, और लीवर्ड साइड पे अगर हम देखेंगे तो उधर बारिश कम होती है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया, टोपोग्राफिक रेनफॉल समझ में आया, कन्वेक्शनल समझ में आ गया। फिर फ्रंटल रेनफॉल, चक्रवाती वर्षा। तो फ्रंटल रेनफॉल अगर हम देखें तो दो डिफरेंट एयर के मिलने से ये बनती है। साइक्लोन्स, ठीक है, जो साइक्लोनिक रेनफॉल होती है उसे हम कहते हैं फ्रंटल रेनफॉल, जो कि डिफरेंट एयर के मिलने से, मतलब आपकी हॉट एयर और कूल एयर जो होती है उनके मिलने से जो वर, हम रेनफॉल होती है उसे हम कहते हैं फ्रंटल रेनफॉल। ठीक, नेक्स्ट हम आते हैं question number four. Question number four हमारा है what is air pressure. Air pressure क्या है? एयर प्रेशर की बात अगर करें तो जो अर्थ सरफेस होता है, ठीक है, अर्थ का जो अर्थ सरफेस होता है, अर्थ सरफेस पर एयर के वेट के द्वारा जो प्रेशर लगता है, एयर वेट से जो प्रेशर लगता है उसे हम कहते हैं एयर प्रेशर। ये एयर प्रेशर जब नीचे की तरफ आता है हाई प्रेशर, तो ये ज़्यादा लगता है, हाई प्रेशर होता है। जब ये ऊपर की तरफ जाता है तो लो प्रेशर होता है, क्योंकि ऊपर जाने पे हवाएं जो होती हैं वो हल्की हो जाती हैं, लाइट वेट हो जाती हैं। तो इस वजह से ऊपर की तरफ जब ये जाता है एयर प्रेशर, तो ऊपर की तरफ जाने पर ये लो प्रेशर हो जाता है। ठीक है, नीचे की तरफ आने पे वो क्या होता है, वेट उसका ज़्यादा रहता है, वो हाई प्रेशर होता है। Air pressure is defined as the pressure exerted by the weight of air on the earth surface. ठीक है, अर्थ सरफेस पे जो एयर का वेट होता है उसके द्वारा जो प्रेशर लगता है उसे हम कहते हैं air pressure. As we go up the layers of atmosphere the pressure falls rapidly. The air pressure is highest at the sea level and decrease with the height. ठीक है, तो जब ऊंचाई पर जाते हैं तो ऊंचाई पर जाने पर ये क्या होता है, लो हो जाता है, कम हो जाता है। और जब नीचे की तरफ आता है या सी लेवल पे आता है, क्योंकि वहाँ तो हीट जो है काफ़ी पड़ेगी, वहाँ पर ये क्या होता है, ये हाई हो जाता है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। अब एयर प्रेशर, अब इसी पे एक और चीज़ आती है कि एयर प्रेशर इसे मेज़र करने का जो यंत्र होता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं बैरोमीटर। ठीक है, बैरोमीटर से एयर प्रेशर को नापा जाता है। ठीक, तो बैरोमीटर ये आपके क्वेश्चन में नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि बैरोमीटर से एयर प्रेशर को नापते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं question number two. Question number two हमारा है tick the correct answer. Correct answer पर टिक करना है। इसमें फर्स्ट हमारा है which of the following gases protects us from harmful sun rays. Harmful sun rays से कौन सी गैस हमें प्रोटेक्ट करती है?
Option carbon dioxide, B nitrogen, C है ओजोन। आई थिंक ये आप सभी को इसका आंसर पता होगा। कौन सी गैस है जो हमें सनरेज से प्रोटेक्ट करती है, वो है सी ओजोन। नेक्स्ट हम देखते हैं second, the most important layer of the atmosphere is. Atmosphere की मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर कौन सी है? ट्रोपोस्फियर, थर्मोस्फियर या फिर मीजोस्फियर? तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ट्रोपोस्फियर, क्योंकि यहीं हम रहते हैं और हम क्या करते हैं, ब्रीथ करते हैं। ट्रोपोस्फियर में ही हम ब्रीथ करते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर क्या हो गई, ट्रोपोस्फियर हो गई। थर्ड हमारा है which of the following layers of the atmosphere is free from clouds. Cloud free layer atmosphere की कौन सी है? तो सबसे पहले हम जाने हैं क्लाउड कैसे बनता है। क्लाउड कैसे बनता है, ये हो गया सी, ठीक है, सी हो गया, ये हो गया सन। सन से जब हीट जो है वो अर्थ पर आती है, सनरेज जो है वो अर्थ पर आ रही, हीट आ रही है, तो क्या होगा, जो सी है उसका वाटर जो है वो क्या होगा, एवोपोरेट होगा। एवोपोरेट होके कन्वेंशन का रूप लेगा। कन्वेंशन से एवोपोरेशन हुआ, कन्वेंशन, कन्वेंशन से जब वो ऊपर गया तो उसने क्या किया, कंडेंशन का रूप ले लिया, बादलों का रूप ले लिया, ठीक है। फिर ये क्या है, इसी तरह से जो क्लाउड है हमारा वो कैसे बना, उसको हमने देखा एवोपोरेशन, एवोपोरेट होके वाटर गया और फिर वहाँ पर उसने क्लाउड का रूप ले लिया। अब जो पानी की ये बूंदें हैं, जब तक ये हल्की हैं तब तो ठीक है, जब ये भारी हो जाती है तो ये बारिश के रूप में नीचे आ जाती हैं। तो ये हवा में तैरते हुए इन्होंने क्लाउड बना लिया। जो एवोपोरेश, एवोपोरेशन हुआ, इन्होंने हवा में तैरते हुए क्या हुआ, क्लाउड बना लिया। तो इस तरह हमने देखा क्लाउड बनता है। अब अगर हम बात करें स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन बी जो है स्ट्रेटोस्फीयर, ये काफ़ी ड्राई है। ड्राई है यानी कि यहाँ पानी की बूंदें तो मिलेंगी नहीं कि क्लाउड बनेगा, तो यहाँ एवोपरेशन होगा नहीं जो कि क्लाउड बनाएगा। तो ऑप्शन बी जो है स्ट्रेटोस्फीयर, ये होगा राइट आंसर कि यहाँ पर क्लाउड फ्री है, ठीक है, ये लेयर जो है क्लाउड फ्री है एटमॉस्फेयर की। नेक्स्ट हम आते हैं question number four, as we go up the layers of the atmosphere the pressure. जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो प्रेशर, एटमॉस्फेयर में हम ऊपर जाते हैं तो प्रेशर क्या होता है, ऑप्शन देखेंगे increase, decrease, same, remain, remains the same, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर होगा डिक्रीज। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर क्या होता है, कम होता जाता है, इसीलिए ऊंचाई पर जाने पर ठंडक ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर क्या होगा कि लेयर्स, एटमॉस्फेयर की जो लेयर्स हैं, जब हम ऊपर जाते हैं, ऊपर की लेयर्स पे जाते हैं तो वायु, तो प्रेशर क्या होता है, प्रेशर जो होता है वो डिक्रीज होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं फाइव, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा है, when precipitation comes down to the earth in the liquid form it is called. ठीक है, तो जब क्या है, प्रेसिपिटेशन जो है वो अर्थ पर लिक्विड फॉर्म में आता है तो उसे हम क्या कहते हैं? Option A cloud, B rain, C snow. इसमें से आई थिंक कि इसका आंसर आप सभी को पता होगा कि प्रेसिपिटेशन जो होता है तो, अ, लिक्विड फॉर्म में उसे हम क्या कहते हैं, क्या क्लाउड कहते हैं या फिर स्नो कहते हैं? नहीं कहते हैं, उसे हम कहते हैं रेन। इसका आंसर तो आप सभी को पता होगा। तो टिक द करेक्ट आंसर जो है वो हमारे कंप्लीट होते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा है मैच द फॉलोइंग, मैच कराना है किससे किसका मैच है। आइए देखते हैं। वन साइड पे हमारा trade winds, loo, monsoon wind and other side पे है incoming solar energy, seasonal wind, horizontal movement of air, layer of ozone gas, permanent wind, local wind. ठीक है, तो देखते हैं किससे किसका मैच है। सबसे पहले आता है ट्रेड विंड्स। ट्रेड विंड्स की अगर बात करें यानी कि व्यापारिक पवनें, ये क्या होती हैं, ये परमानेंट होती हैं। परमानेंट मतलब ये पूरे साल भर चलती हैं एक निश्चित डायरेक्शन में, एक फिक्स डायरेक्शन में, डायरेक्शन में ये पूरे साल भर चलती हैं। तो ट्रेड विंड्स को किससे हम मैच कराएंगे, ई से, परमानेंट विंड से मैच होगा हमारा ट्रेड विंड्स। ठीक है, फिर हम आते हैं लू। लू क्या है, लू आपने देखा होगा गर्मियों में चलती है। तो लू को किससे मैच कराएंगे, लू को मैच कराएंगे हम लोकल विंड्स, क्योंकि लू जो है वो लोकल विंड है जो कि एक निश्चित सम, किसी विशेष निश्चित समय में वो चलती है। ठीक है, तो लू को मैच कराए किससे, लोकल विंड से। ठीक है, यानी कि स्थानीय पवनें। नेक्स्ट हमारा है मानसून। मानसून क्या है, अगर यहाँ देखें incoming solar solar energy, seasonal wind, हाँ मानसून क्या है, मानसून है सीजनल विंड। ठीक है, आइए इसको मैच कराते हैं बी से। फिर आया है हमारा विंड। विंड किससे मैच कराएंगे, आइए देखिए कौन सा बचा है, incoming solar energy, solar energy and horizontal movement of air. तो विंड का मैच किससे है, सी से, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ एयर से इसका मैच है। क्यों, क्योंकि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में भी क्या देखा कि अर्थ की लेयर, सॉरी एटमॉस्फेयर लेयर्स हमने देखी, जिनमें सबसे नीचे क्या था, ट्रोपोस्फियर था। ये हमारी अर्थ हो गई। अर्थ से ज़ीरो टू थर्टीन क्या था, ट्रोपोस्फियर था। थर्टीन टू फिफ्टी क्या आता है, स्ट्रेटोस्फियर आता है। फिर ऊपर जाते हैं हम थर्टी टू, फिफ्टी टू सेवन एटी हमारा आता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, ये इसका हॉरिजॉन्टल तरीके से ये डिवाइड हो रहा है, है ना, लेयर है। तो यहाँ पर अगर हम देखें विंड जो है horizontal movement of air, air का हॉरिजॉन्टल मूवमेंट है। ठीक है, आई होप कि मैच द फॉलोइंग जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है गिव रीजंस। क्वेश्चन नंबर वन हमारा है wet clothes take longer time to dry on a humid day. ठीक है, क्वेश्चन हमारा क्या है, ह्यूमिड डे में क्लोथ्स जो हैं वो ड्राई होने में लॉन्गर टाइम लेते हैं, क्यों? तो उस टाइम में क्लोथ्स जो हैं वो सूखने में ज़्यादा समय इसलिए लेते हैं क्योंकि जो एयर होती है वो पूरी तरह से ड्राई नहीं होती, वो मॉइस्चर अपने साथ लेके आती है, उसमें वाटर होता है, अपने साथ मॉइस्चर वो लेके आती है। जब वो मॉइस्चर साथ में लेके आ रही है तो कपड़ों का मॉइस्चर वो खींचने में समय लगाती है। इसी वजह से क्या होता है, ह्यूमिड डे में कपड़े जो हैं वो देर से सूखते हैं। अगर आपको याद हो तो गर्मियों में एक टाइम ऐसा आता है जिस समय कूलर, फ़ैन कोई भी चीज़ काम नहीं करती है, कहते हैं हम लोग ऐसे ही बोलते हैं ना कि फ़ैन कूलर कुछ भी काम नहीं कर रहा, ऐसी गर्मी पड़ रही है, तो उस समय क्या है, आप बिल्कुल कूलर के सामने भी रहो फिर भी स्वेट जो होता है वो ड्राई नहीं हो पाता है, इसी वजह से, क्योंकि जो उस समय की एयर होती है उसमें ह्यूमिड होती है। सेम वही चीज़ क्लोथ्स के साथ भी है कि वहाँ पर वो एयर जो है वो अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर लिए हुए होती है, इस वजह से वो कपड़ों को उतनी तेज़ी से ड्राई नहीं कर पाती है। ठीक है, तो आइए देखते हैं answer. Wet clothes take more time to dry on a humid day because the air has more water than on a sunny day. So the air absorbs less water from the wet clothes, that is the rate of evaporation is reduced. ठीक है, तो एवापोरेशन रेट जो होता है वो कम रहता है। ठीक है, इसी वजह से वो मॉइस्चर को ज़्यादा नहीं खींच सकती है। नेक्स्ट हम देखते हैं amount of insulation decreases from equator towards poles. ठीक है, पोल्स पर क्या है क्वेश्चन हमारा कि इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाने पर अमाउंट ऑफ इंसुलेशन डिक्रीज होता है। ठीक है, तो अगर हम इक्वेटर जो है इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं तो क्या इंसुलेशन जो है वो कम होता जाता है। क्यों होता है? क्यों? पहले तो इंसुलेशन क्या है, जो अर्थ, जो अर्थ जो सन की जो हीट ग्रैब करती है उसे हम कहते हैं इंसुलेशन। ठीक, अब ये इंसुलेशन जो है वो इक्वेटर पे जाने पे कम होता जाता है, क्यों? तो अगर हम समझें कि ये हमारा, हाँ, क्या हो गया, ये हमारा सन है, ठीक है, मान लीजिए ये सन है और इधर ये हमारी अर्थ है, ठीक, अर्थ है। अब ये हमारा क्या हो गया, इक्वेटर हो गया, ये हो गए पोल्स हो गए। ठीक है, अगर अर्थ टिल्टेड भी हम ले लें तो ये मान लीजिए ये हो गए पोल्स। तो सनरेज जो होती हैं, सनरेज कैसे पड़ती हैं, बिल्कुल वर्टिकल पड़ती हैं, इक्वेटर पे सनरेज वर्टिकल होती हैं, इसी वजह से जो इक्वेटर है वहाँ पर आइसोलेशन जो है वो ज़्यादा मिलता है। यही जब हम चलते जाते हैं किधर, पोल्स की तरफ जब चलते जाते हैं, चाहे हम नॉर्थ की तरफ जाएंगे या साउथ की तरफ जाएंगे, तो पोल्स की तरफ जाएंगे तो सनरेज जो हैं उतनी वहाँ पर नहीं मिल रही हैं, इस वजह से वहाँ पर इंसुलेशन की मात्रा घटती जाती है। ठीक है, इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाने पे इंसुलेशन की मात्रा इसीलिए घटती है क्योंकि जो सनरेज है वो डायरेक्ट इक्वेटर पे आ रही हैं और वो इन पोल्स पे नहीं पहुंच रही डायरेक्ट, इसीलिए पोल्स की तरफ जाने पे क्या होता है, इंसुलेशन जो है वो डिक्रीज होता जाता है। On moving from the equator of the to the poles the amount of insulation decreases because the sun's rays fall obliquely at the poles and the same sun rays fall vertically on the equator. ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि इक्वेटर की तरफ जब हम चलते जाते हैं, सॉरी इक्वेटर से जब पोल्स की तरफ चलते जाते हैं तो इंसुलेशन डिक्रीज क्यों होता जाता है। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा है for fun, solve this crossword puzzle with the help of given clues. Clues आपको दिए हुए हैं, उनकी हेल्प से आपको क्रॉसवर्ड पजल जो है वो सॉल्व करना है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जो डाउन वाले हैं, फिर उसके बाद अक्रॉस पे जाएंगे, ठीक है, दोनों हम डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा है amount of water vapour in air. Amount of water vapour in air, इस पे हमने लास्ट में ही बात की है, ठीक है। एयर में वाटर वेपर की मात्रा जो है उसे क्या कहते हैं, वो किस वजह से होती है, ह्यूमिडिटी, उसे हम कहते हैं ह्यूमिडिटी ना, उस पर हमने डिस्कस किया था, ठीक, लास्ट क्वेश्चन में ही। तो फर्स्ट का हमारा क्या हो गया, ह्यूमिडिटी, ये हो गया ह्यूमिडिटी। फिर नेक्स्ट है हमारा second, condensation of water vapours around dust particle in atmosphere. Atmosphere में डस्ट पार्टिकल के अराउंड वाटर वेपर का कंडेंसेशन, याद होगा, एवेपोरेशन होता है, ऊपर जाता है, वो क्या होता है, वाटर वेपर जो होते हैं वो इकट्ठा हो जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, क्लाउड, ठीक है। तो सेकंड का क्या हो गया, उसका वाटर वेपर का कंडेंसेशन क्लाउड, सेकंड हो गया क्लाउड, ठीक है, ये हो गया क्लाउड। नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड हमारा है example of local wind blowing in summer in northern India. Northern India में समर में लोकल विंड जो कि ब्लो करती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, याद होगा आपको जब आप निकलते हो समर में तो दोपहर में क्या चलती है, लू चलती है ना, लोकल विंड जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, लू। तो थर्ड का हमारा हो गया यहाँ पर लू। नेक्स्ट हम देखते हैं, सॉरी नेक्स्ट हम देखते हैं फोर। फोर हमारा है short term changes in atmosphere. Atmosphere में short term changes, long term changes क्या था, क्लाइमेट था। Short term, short term changes जो हैं वो कहलाते हैं वेदर, ठीक है, जो थोड़े समय के लिए चेंजेस होते हैं। लॉन्ग, जो लॉन्ग टर्म चेंजेस होते हैं उसे हम कहते हैं क्लाइमेट, इस पे भी हमने बात की थी। चलिए फोर्थ का क्या हो गया हमारा, फोर्थ हमारा हो गया वेदर, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं फाइव, फाइव हमारा है प्रेसिपिटेशन इन लिक्विड फॉर्म, ठीक है, प्रेसिपिटेशन लिक्विड फॉर्म में उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं रेन, ठीक है। यहाँ पर आ गया फाइव पे हमारा रेन। नेक्स्ट हम देखते हैं सिक्स, सॉरी यहाँ पर सिक्स नहीं लिखना है, यहाँ पर एन लिखना है, यहाँ पर आ गया रेन। नेक्स्ट हम देखते हैं सेवन, सेवन हमारा है blanket of air around the earth, ठीक है, blanket of air around the earth, first question में हमने इसे डिस्कस किया था, क्या कहते हैं, कहते हैं इसे एटमॉस्फेयर, ठीक है।
एटमॉस्फेयर। नेक्स्ट हम देखते हैं क्या है, 9 हमारा है इंस्ट्रूमेंट टू मेजर प्रेशर। ठीक है, प्रेशर मेजर करने का इंस्ट्रूमेंट, इस पे भी हमने डिस्कस किया था, क्या कहते हैं उसे, उसे कहते हैं बैरोमीटर। ठीक, ये कौन सा है हमारा 9, 9 हमारा होगा बैरोमीटर, बैरोमीटर। नेक्स्ट हम चलते हैं 10, इनकमिंग सोलर रेडिएशन, इस पे भी हमने लास्ट क्वेश्चन में ही डिस्कस किया है। Solar, solar radiation, incoming solar radiation क्या कहते हैं उसे हम, उसे हम कहते हैं इंसोलेशन। ठीक है, जो सन की एनर्जी हमें मिलती है उसे कहते हैं इंसोलेशन। तो ये हो गया हमारा टेंथ। टेन कहाँ है, ये रहा इंसोलेशन, इस पे हमने लास्ट में ही डिस्कस किया था। नेक्स्ट हम देखते हैं थर्टीन। थर्टीन हमारा है रिड्यूसेस विजिबिलिटी इन विंटर्स। ठीक है, विंटर्स में विजिबिलिटी रिड्यूस हो जाती है, किस वजह से, तो वो होता है फॉग, आपको पता ही होगा ये। तो ये हो गया हमारा कौन सा थर्टीन। थर्टीन पे क्या आएगा, फॉग, क्योंकि इस समय में विजिबिलिटी क्या होती है, रिड्यूस हो जाती है फॉग की वजह से। नेक्स्ट है 17, it is time when sun is overhead. Sun overhead होता है किस टाइम में, वो होता है नून। ठीक है, दोपहर के समय में बिल्कुल जो सन होता है वो हमारे सिर पे होता है, तो ये हो गया नून। ठीक, नेक्स्ट हम चलते हैं अब अक्रॉस वर्ड पे। ठीक है, अक्रॉस वर्ड हमारा है 6 है, इसमें an Indian tree having extraordinary quality of providing oxygen round the clock. ठीक है, इंडियन ट्री जो कि पूरे समय हमें ऑक्सीजन देता है, उसे क्या, उसका वो कौन सा ट्री है, तो आपको पता होगा ये कौन सा ट्री है जो कि हर समय ऑक्सीजन देता है, वो है पीपल। तो यहाँ पर 6 हम फिल करेंगे, पीपल कहाँ है 6, ये रहा पीपल, पीपल। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 8, gas present in atmosphere occupying on only 0.03% by volume. कौन सी गैस है जो कि 0.03 उसका वॉल्यूम है हमारे एटमॉस्फेयर में, तो हमने देखा था 78% ऑक्सीजन, twenty one, sorry, 78% nitro-, nitrogen, 21% oxygen, बाकी 1% में कई गैसेज आती हैं जिनमें से एक है कार्बन डाइऑक्साइड जि-, जिसकी मात्रा होती है 0.03%। ठीक है, ये हो गया हमारा एट, एट हो गया कार्बन डाइऑक्साइड।
O X, carbon dioxide, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं इलेवन। इलेवन हमारा है outer most layer of atmosphere. Atmosphere की आउटर मोस्ट लेयर, उस पर भी याद होगा हमने डिस्कस किया था। ये हमारी अर्थ हो गई, अर्थ के अराउंड एटमॉस्फेयर की जो है लेयर जो एयर की है उसे हम क्या, कौन कौन सी लेयर होती हैं। सबसे पहले क्या होती है, ट्रोपोस्फियर, फिर ट्रोपो स्ट्रेटोस्फियर, फिर आती है हमारी मीजोस्फियर, फिर आती है थर्मोस्फियर, फिर लास्ट वाली कौन सी आती है आउटर मोस्ट लेयर जो है वो कौन सी होती है, वो होती है एक्सोस्फीयर, ठीक। तो ये कौन सा हमारा क्वेश्चन था, इलेवन। इलेवन पे आ गया एक्सोस्फीयर, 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 इरेजर की ज़रूरत है, एक्सोस्फीयर, ठीक है। ये हो गया हमारा एक्सोस्फीयर। नेक्स्ट हमारा है ट्वेल्व। ट्वेल्व हमारा है mixture of many gases. Mixture of many gases क्या था, ये भी फर्स्ट हमारा क्वेश्चन था। अर्थ के अराउंड क्या है, एयर की ब्लैंकेट है जिसमें बहुत सारी गैसेस हैं, तो वो क्या हुआ, मिक्सचर ऑफ गैसेस क्या हो गया, एयर हो गया। तो ये है हमारा फिफ्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन नहीं है, mixture of many gases. Twelve, twelve हमारा है एयर, ठीक, ये हो गया ट्वेल्व। नेक्स्ट हम देखते हैं फोर्टीन, क्योंकि थर्टीन हमने पहले सॉल्व कर लिया है। ये है fourteen, life giving gases. Life giving gases कौन सी है जिस, जिससे क्या, सॉरी, लाइफ गिविंग गैस कौन सी है जिससे हमें लाइफ मिलती है, वो है ऑक्सीजन, जो कि हम लेते हैं। तो फोर्टीन हमारा क्या हो गया, लाइफ गिविंग गैस ऑक्सीजन, तो ये हो गया, ठीक, ऑक्सीजन, ये हो गया फोर्टीन। फिर हम देखते हैं फिफ्टीन, फिफ्टीन है air in motion. Air in motion क्या कहलाएगा, वो कहलाता है विंड, है ना, हवा का चलना क्या कहलाया है, विंड, एयर इन मोशन। फिफ्टीन हमारा हो गया विंड। आप लोग भी इसको साथ साथ सॉल्व करते जाओगे, अगर आप इसे साथ साथ सॉल्व करते जाओगे तो ये आपको सारी चीज़ें अच्छे से याद हो जाएंगी। नेक्स्ट हमारा है सिक्सटीन। सिक्सटीन है an Indian tree valued highly for properties, ठीक है।
Medicinal.
इंडियन ट्री जो कि जो कि काफ़ी मात्रा में जिसमें मेडिकली प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कौन सा ट्री है, वो है नीम, जो कि बहुत सारी मेडिसिन जो हैं उसमें काम आता है। तो ये कौन सा हो गया, सिक्सटीन। सिक्सटीन हमारा है नीम, ठीक, ये हो गया नीम। नेक्स्ट हम देखते हैं सेवनटीन। सेवनटीन हमने पहले सॉल्व कर लिया था। अब आते हैं एटीन। एटीन हमारा है gas protecting us from harmful sunrays. कौन सी गैस जो हमें सनरेज से प्रोटेक्ट करती है? वो है ओजोन। ठीक है, ये हो गया एटीन। एटीन है हमारा ओजोन। ठीक है, ये हो गया ओजोन। नेक्स्ट हम देखते हैं nineteen, low pressure area. Low pressure area क्या हुआ? लो प्रेशर एरिया होता है, क्या कहलाता है? साइक्लोन। ठीक है, लो प्रेशर एरिया साइक्लोन, जिसकी कि अगर हम स्पीड देखें वो काफ़ी ज़्यादा होती है। अब ये नाइनटीन हमारा क्या हो गया? साइक्लोन। ठीक, अब बाकी जो बचे हैं वो हमारे वर्टिकल वाले थे या कह सकते हैं डाउन वाले थे जो हम पहले सॉल्व कर चुके हैं। आई होप कि ये जितने भी क्लूज थे उसके अकॉर्डिंग हमने जो सॉल्व किया है वो सारा आपको समझ में आ गया होगा और आपने एंजॉय भी किया होगा। तो बच्चों, इस तरह हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट सोल्यूशन के साथ एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।